नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में चुनावी संग्राम जारी है और दूसरे चरण का मतदान अभी होना बाकी है, जो कि 3 नवंबर को होगा, जिसकी कड़ी में बिहार में कोने-कोने में घूमकर हर एक राजनीतिक दल चुनावी प्रचार प्रसार कर रहे हैं, जनसभाओं को संबोधित करने में लगे हैं। और इसी कड़ी में कन्हैया कुमार भी कटिहार पहुंचे, जहां पर कटिहार के आजमनगर थाना मैदान के प्राणपुर विधानसभा सीट के कांग्रेस प्रत्याशी के हक में, उनके पक्ष में कन्हैया कुमार ने विशाल जनसभा को संबोधित किया। और कन्हैया कुमार ने जनसभा के दौरान मंच से नीतीश सरकार और केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। क्या कुछ कहा है कन्हैया कुमार ने, आप देखिए इस वीडियो में, आपको हम दिखाते हैं इस वीडियो को। इस वीडियो में आप देखिए किस तरह कन्हैया कुमार ने nitish kumar और केंद्र सरकार पर निशाना साधा है।
साहब बिहार के दौरे पर आए हैं और साहब ने कहा है कि डबल इंजन की सरकार है। झूठ बोलना इनकी फितरत है, इसमें कोई नई बात नहीं है। लेकिन एक बात बताइए, जो सरकार रेलवे बेच रही हो, जो सरकार ट्रेन बेच रही हो, उस सरकार में इंजन सुरक्षित रहने वाला है? नीतीश जी समझ रहे हैं और गाना गा रहे हैं, क्या से क्या हो भाजपा।
तो सुना आपने किस तरह कन्हैया कुमार ने मंच से nitish kumar और केंद्र सरकार पर निशाना साधा, साथ ही साथ गाते गाते उन्होंने nitish kumar पर भी हमला बोल दिया है। और अब चुनावी घमासान बिहार में लगातार जारी है। दो चरण के मतदान अभी होने बाकी है। दूसरा चरण का मतदान 3 को है, 3 नवंबर, और तीसरा जो चरण का मतदान है वो 7 नवंबर को होगा और 10 नवंबर को चुनाव के नतीजे आएंगे और आखिर में पता चलेगा 10 नवंबर को कि बिहार में सरकार किसकी बनेगी। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए NATION NEWS को। धन्यवाद।